कि भारतीय जनता पार्टी की उत्तर प्रदेश की सरकार दिल्ली की सरकार की नकल करती है। अगर दिल्ली की सरकार ने राज्यसभा में तीन कानून जिनके बारे में समाजवादी पार्टी ने कहा था कि डेथ वारंट हैं, अपना बहुमत नहीं था उनका, और बहुमत को ताक पर रख करके पूरे देश और दुनिया ने देखा था कि किस तरीके से राज्यसभा में भारतीय जनता पार्टी ने उन कानूनों को पास करा लिया। और वही सीख करके भारतीय जनता पार्टी पूरे प्रदेश की जनता का अपमान कर रही है। जो बड़ा हाउस है, अपर हाउस है, पिछली बार भी जब सत्र बैठा था किसी की परवाह नहीं की सरकार ने, बहुमत की परवाह नहीं की, और सदन में मनमानी कर करके बहुमत के खिलाफ सभी के सभी बिल पास करा लिए थे। एमएलसी चिल्लाते रहे, सदन के सदस्य केवल समाजवादी पार्टी के नहीं, जितने भी माननीय सदस्य थे सब अपनी बात रखना चाहते थे, कहना चाहते थे, लेकिन कोई परवाह सरकार ने नहीं की। उस समय के सभापति ने पूरा का पूरा सदन में जो मनचाहा करना चाहते थे बहुमत को दबा करके उन्होंने पास कराए बिल। और कल ही रात को सभी एमएलसी धरने पर थे, जो नए जिन्हें मौका मिला है काम करने का और जिन्हें परंपरा निभाने का मौका मिला है, संविधान की मर्यादाओं को बचाने के लिए कुर्सी पे बैठे हैं, किसी की परवाह नहीं की और सभी बिल पास कर दिए। सदन में बैठे रहे एमएलसी, बहुमत विपक्ष का है, ये सरकार बहुमत को दबाना चाहती है और दबाना नहीं चाहती, उत्तर प्रदेश की जनता का अपमान कर रही है। उत्तर प्रदेश की जनता जो देख रही है कि लोकतंत्र व्यवस्था में हमें अधिकार जिन्हें दिए गए हैं हमारे, जो हमारी बात रख सकते हैं सदन में, उनका बिना सुने पूरे के पूरे बिल पास करा दिए। ये बात कर रहे हैं परंपराओं की, और पता नहीं पूरे के पूरे भाषण में जैसे दिल्ली भूल गई फाइव ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी की बात, बढ़ चढ़ करके कहा कि दिल्ली सरकार ऐसा काम करेगी, ऐसे फैसले लेगी जिससे कि देश की फाइव ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी हो जाएगी। और वहीं उनको नकल करते हुए उत्तर प्रदेश की सरकार ने भी, भारतीय जनता पार्टी ने कहा कि उत्तर प्रदेश में आने वाले समय में हम वन ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी कर देंगे। राज्यपाल महोदय जी का, अ, उनका अभिभाषण पे, धन्यवाद प्रस्ताव पे किसी ने वन ट्रिलियन डॉलर की बात की हो तो बता दें हमें। उसी तरह दिल्ली ने अगर पाँच ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी की बात की हो तो बता दें।
भारतीय जनता पार्टी कहती है कि हम सस्टेनेबल गोल्स को अचीव करना चाहते हैं, उसके लिए कई घंटों रात भर जग करके भाषण दिए गए, सुना गया। आज जमीन पर देखिए उन गोल्स का क्या हुआ है। शिक्षा के क्षेत्र में देखिए क्या हो रहा है, हेल्थ के सेक्टर में क्या हो रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर की बड़ी-बड़ी बातें कर रहे हैं, आखिरकार कौन सा नया इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट कर दिया? हमें सरकार बताए कि कौन सी एसेट क्रिएट कर दी है। अगर दिल्ली की सरकार कुछ बड़ी चीजें बेच रही है, अगर बड़ी चीजें दिल्ली की सरकार बेच रही है, तो उत्तर प्रदेश की भी सरकार छोटी-छोटी चीजें बेच दे रही है। और ये पहली सरकार ऐसी है जिसका कोई विजन नहीं है। दूसरों की योजनाओं को अपना करके उन पर ठप्पा लगाना। अगर पिछले चार साल में पाँच बजट में कोई बहुत बड़ा विजन दिखाई देता हो तो बताएँ। जो पार्टी अपने संकल्प पत्र को भूल जाए, जनता से किए हुए वादों को भूल जाए, याद कीजिए कितनी बार कहा कि हम संकल्प पत्र ला रहे हैं, जनता के हित में ला रहे हैं। जो सरकार अपने संकल्प पत्र को भूल जाए, उस सरकार से क्या उम्मीद करेंगे आप? और फिर ये पहली सरकार है जो शिलान्यास का शिलान्यास करती है, उद्घाटन का उद्घाटन करती है, एमओयू का एमओयू करती है, और जितने भी इन्वेस्टमेंट मीट्स हुए हैं, कम से कम अब सरकार को बता देना चाहिए कि इन्वेस्टमेंट मीट के सहारे इतना इन्वेस्टमेंट उत्तर प्रदेश में आया है। मुझे पता नहीं क्यों सरकार के मुख्यमंत्री जी इन्वेस्टमेंट ही भूल जाते हैं, पता नहीं क्या वजह है। जिस प्लेटफॉर्म पे जनता को बताना चाहिए कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, उसने ये ये इन्वेस्टमेंट लाने का उत्तर प्रदेश में काम किया है, जिस प्लेटफॉर्म पे सबसे ज्यादा बताना चाहिए कि उत्तर प्रदेश में इस सेक्टर में इन्वेस्टमेंट आया है, इस सेक्टर में हम इतना आगे बढ़ गए हैं, वहाँ पर देखो भाषा क्या है। आज भी नई भाषा, नया शब्द इस्तेमाल हुआ है आज सदन में। अब उन बातों में मैं दोबारा नहीं जाना चाहता हूँ कि जिस तरीके से मुख्यमंत्री जी की भाषा और क्या भाषा है उनकी, आज भी कुछ बहुत अच्छा कहा उन्होंने, उन्होंने बहुत अच्छा कहा। पहले तो वो बात सुन लीजिए जो कहा है उन्होंने, सुना है कुछ बहुत अच्छा कहा उन्होंने सदन में, अगर आपको याद हो तो आप बता दीजिए। आपको याद है? मैं भी याद करने की कोशिश कर रहा हूँ।
अच्छा हुआ कि मेरा मैसेज खुलने से पहले आपने बता दिया। बताओ, कोई मुख्यमंत्री सदन में जो परंपराओं की बात कर रहे हो, संस्कारों की बात कर रहे हो, और फिर कह रहे हो कि हमारे आप में कटुता नहीं होनी चाहिए सदस्यों के बीच में, हमें एक दूसरे को अपना बताना चाहिए सदन में, वो क्या कह रहे हैं? पटक के मारना चाहिए। बताओ, आप सोचिए। और आप तो जाना मत, टाई पहने हो, टोपी वालों से तो वैसे ही नाराज हैं, टाई वालों को पता नहीं क्या करेंगे, और नहीं मानते जरा पूछ लो। इसलिए सोचिए, एक सरकार के सबसे बड़े मुखिया की भाषा क्या है। तो टोपी वाली बात कर रहे हैं, टोपी क्यों घबराते हो लाल टोपी से? किस बात का डर है लाल टोपी का? और लाल टोपी तो आपने भी लगाई है। अभी मैं गूगल कर कर कई तस्वीरें हैं, मैं कहूंगा अपने साथी से कुछ ऐसी तस्वीरें दिखाओ जिसमें खुद को टोपी लगा के घूम रहे हैं। जो मुख्यमंत्री खुद टोपी लगा रहे हैं वो टोपी को गाली दे रहे हैं, और वो भी लाल रंग की टोपी लगाए हैं। और फिर असली खतरा तो देखिए लाल टोपी कितनी जम रही है इन पे, देखिए टोपी, ये लगता है अपनी टोपी की बात कर रहे थे। टोपी वाले ही हैं ये, वही हैं जिनके बारे में खुद बोल रहे थे वो। जितने शब्द कहे गए ये अपने लिए कह रहे थे वो, नहीं वो भूल गए वो। ये देखिए आप क्या लग रही है, देखिए आप जो जो कहा उन्होंने वो सब कुछ इसमें नजर आ रहा है, देख लीजिए आप। है तो टोपी और रंग भी तो वही है। हटाओ ये फोटो।